बच्चों कैसे हो आप लोग? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। आज मैं आपको कक्षा 10 विज्ञान का अग्रवाल का unsolved जो कि एनसीईआरटी पर आधारित है 2024 बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसका एक बहुत ही बढ़िया बहुत ही इंपॉर्टेंट सेट कराने वाला हूँ जो कि 2024 के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा और उससे बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे 2024 बोर्ड एग्जाम में। विज्ञान का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेट है, पूरा वीडियो देखिएगा। लेकिन स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक प्रॉमिस लेना चाहता हूँ और मैं आपको एक प्रॉमिस करना चाहता हूँ। आप मुझे प्रॉमिस कीजिए कि आप पूरा का पूरा वीडियो देखेंगे। मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ कि आपको जो भी मैं पढ़ाऊँगा आज वो सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है। चलिए देखिए, इसका जो सेट आज हम करने वाले हैं वो 2022 का सेट 2 BK है, ठीक है। इसके जो फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स हैं, जो इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स, इसके जो, जो न्यूमेरिकल्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। उन सभी को आज हम करेंगे। क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख जाएगा ऊपर, वहाँ पर देख लीजिएगा, ठीक है। पहला इसका जो उपखंड का जो फिजिक्स का न्यूमेरिकल है, इसमें न्यूमेरिकल नहीं है, थ्योरी बेस्ड है। इस पर क्या है, पहला कह रहा है कि अवतल दर्पण के किन्हीं दो उपयोगों का वर्णन कीजिए। 2 नंबर में पूछा गया है कि अवतल दर्पण के दो उपयोग। तो मैं ऐसे ही आपको बता देता हूँ कि देखो, अवतल दर्पण के दो उपयोग नहीं तो बहुत सारे उपयोग हैं। जैसे कि पहला तो आपके घर में टार्च है ना, टार्च, उसमें उपयोग किया जाता है, ठीक है, टार्च में उपयोग किया जाता है, इस पहला उपयोग हो गया। उसके बाद दूसरा उपयोग भी देख लो। दूसरा उपयोग जो लैंप वगैरह होते हैं, लाइट वगैरह सड़कों पर लगी होती है, उसमें किया जाता है, ठीक है। और तीसरा ले देख लो कि चेहरों पर जो चेहरों पर जो बड़े प्रतिबिंबों को देखने के लिए, ठीक है, उस पर किया जाता है। बहुत सारे इसके उपयोग हैं, आप देख लीजिएगा। उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है वो कह रहा है कि दीर्घ दृष्टि दोष क्या है। दीर्घ यानी कि दूर, दूर दृष्टि दोष क्या है। तो दूर दृष्टि दोष क्या है? दूर दृष्टि दोष एक ऐसा दोष है इसमें दूर की वस्तुएं तो दिखाई देती हैं स्पष्ट, लेकिन पास की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती हैं। सपोज कीजिए किसी व्यक्ति को दूर दृष्टि दोष है या दीर्घ दृष्टि दोष है, तो उसे दूर की वस्तुएं तो दिखाई देंगी लेकिन पास की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देंगी, ठीक है। तो यही दूरदृष्टि दोष होता है। इसके बाद कहा गया है कि इसका निवारण कैसे कर, करते हैं। तो इसका निवारण करने के लिए उस व्यक्ति को, ठीक है, उस व्यक्ति को उत्तल लेंस का चश्मा पहनना पड़ेगा, ठीक है। अगर देखिए अभी यहाँ पर क्या है, दूरदृष्टि दोष है, दूरदृष्टि दोष है इसलिए उत्तल लेंस। अगर यहाँ पर निकट दृष्टि दोष होता तो अवतल लेंस का चश्मा पहनना पड़ता, ठीक है। तो इसका निवारण उत्तल लेंस से किया जा सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो 4 नंबर के क्वेश्चन है उन्हें मैंने बता दिया आपको, ठीक है। ये थ्योरी बेस्ड है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। मैं न्यूमेरिकल बताऊंगा आपको। इसका जो दूसरा न्यूमेरिकल है वो देखिए क्या है। न्यूमेरिकल कह रहा है कि 2 ओम, 3 ओम तथा 4 ओम के प्रतिरोधों को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। ये प्रतिरोध हैं, इन्हें समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। इस संयोजन को 24 वोल्ट की बैटरी से जोड़ा जाता है। बैटरी से संयोजन में प्रवाहित धारा की गणना कीजिए। देखिए 3 आपके पास प्रतिरोध हैं, इन्हें एक समांतर क्रम में जोड़ते हैं, ठीक है, और उसमें एक बैटरी लगी हुई है 24 वोल्ट की, और आपको बतानी है कि इस बैटरी से संयोजन में जो प्रवाही धारा होगी वो कितनी होगी, यानी कि धारा का प्रवाह कितना होगा, कितने एम्पियर होगा, वो बताना है हमें। बहुत ही आसान है। देखो सबसे पहले देखो दिया क्या गया है, क्वेश्चन हमारा दो है इसका, ठीक है। पहले लिखो दिया है, जैसे बोर्ड में करना है बिल्कुल वैसे ही बता रहा हूँ मैं, ठीक है, जल्दबाजी ज़्यादा नहीं, धीरे धीरे बिल्कुल करेंगे। इसमें आपको तीन प्रतिरोध दिए गए हैं, तो मैं मान लेता हूँ कि पहला जो प्रतिरोध है वो आर वन है, जो कि हमें दो ओम दिया गया है। आगे तीन ओम बताया गया है, तो दूसरा मान लो आर टू है जो कि तीन ओम है। फिर चौथा है चार ओम, तो इसको आर थ्री मान लो, ये चार ओम है, ठीक है। ये प्रतिरोध दिए गए हैं, इनको मैंने पहले वाले को आर वन मान लिया, दूसरे वाले को are to, तीसरे वाले को आर थ्री मान लिया, ठीक है। इतना समझ में आया। इसके बाद बताया गया है कि चौबीस वोल्ट की बैटरी, वोल्ट, वोल्ट यानी कि विभवांतर, ठीक है। तो देखिए विभवांतर कितना दिया गया है यहाँ पर, चूंकि करके लिख दो इनको कि इससे पता चलेगा दिया गया है चूंकि विभवांतर, विभवांतर यानी कि वी, वी हमें कितना दिया गया है चौबीस वोल्ट, चौबीस वोल्ट, ठीक है। हमें क्या निकालनी है, हमें प्रभावित धारा निकालनी है, यानी कि धारा, धारा को हम आई से प्रदर्शित करते हैं, तो आई हमको ज्ञात करना है। देखिए कितना आसान है, बहुत ही आसानी तरीके से इसको करेंगे, आसान। देखो क्या है यहाँ पर, आर वन, are to और आर थ्री कौन से क्रम में है, समांतर क्रम में है। ऐसे लिख दो चूंकि R one comma R two और आर थ्री समांतर क्रम में हैं, समांतर क्रम में जुड़े हैं या हैं, ठीक है। कौन से क्रम में जुड़े हैं, समांतर क्रम में जुड़े हैं। इसलिए अगर ये समांतर क्रम में है तो समांतर क्रम की कंडीशन होती है कि तुल्य प्रतिरोध, तुल्य प्रतिरोध आर, आर क्या है, ये तुल्य प्रतिरोध है। अगर आपको, अगर कोई तीन प्रतिरोध या तीन से ज़्यादा भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, अगर कोई समांतर क्रम में जुड़ा होता है तो वन अपॉन आर बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, ये कंडीशन होती है। एक प्रकार से आप फार्मूले के तौर पर इसे याद कर सकते हैं कि जब समांतर क्रम में होगा तब हम क्या करेंगे, ये वाला जो है फार्मूला लगाएंगे, ठीक है, ठीक है। यहाँ पर देखो ये आर वन, are to और आर थ्री हमको दिए गए हैं, हमें ये आर पता करना है, यानी कि तुल्य प्रतिरोध, तुल्य का मतलब कुल प्रतिरोध, कुल प्रतिरोध हमको पता करना है कि टोटल कितना आएगा। देखो यहाँ पर वन अपॉन आर बराबर वन अपॉन, देखो कितना आर वन, आर वन कितना है हमारे पास, दो है, कितना है, दो है, और are to जो है वो तीन है, और जो आर थ्री है वो चार है, ठीक है। अब यहाँ पर से देखिए थोड़ा सा ध्यान से, अगर आप इनका एचसीएफ निकालेंगे तो कितना आएगा, बारह आएगा। वैसे ऐसे कर लो यार, तीन की वन से हो जाएगी और तीन हो जाएगा, दो की एक से होगी दो आएगा, और दो तिया छः, और इसको ऐसे ही रहने दो, ठीक है। क्योंकि कुछ बच्चे एलसीएम वो नहीं ले पाते तो उनके लिए मैं सरल तरीके से बता रहा हूँ। देखो तीन और दो कितने हो जाएंगे, पाँच, पाँच बटा छः प्लस एक बटा चार। तो यहाँ से अगर आप देखें चार छंग, चार पंचे बीस, छः कम छः, छः चौक चौबीस। अब यहाँ से अगर आप <clears throat> इसलिए इसमें आप जोड़ेंगे तो कितना आएगा, बीस छः छब्बीस बटा चौबीस। अब इसे आप काटेंगे अगर तो दो एक कम दो, दो तीन छः, दो एक कम दो, दो दूना चार, ठीक है। यानी कि हमारे पास क्या आया है, वन अपॉन आर बराबर तेरह बटा बारह आया। इसकी गुणा करा देंगे तो हो जाएगा तेरह आर, बारह एक कम बारह, ये आर बराबर आ जाएगा हमारे पास बारह, गुणा में तेरह है तो इधर आएगा बट्टे में आ जाएगा। इस तरीके से हमारा देखेंगे अगर आप, अतः तुल्य प्रतिरोध, तुल्य प्रतिरोध, देखो ये तुल्य प्रतिरोध हमारे पास आ गया, कितना आया बारह बटा तेरह, ठीक है, ओम, किसमें आएगा, ओम में आएगा। चलिए अब इसके बाद हमको तो भाई धारा चाहिए, हमको तो क्या चाहिए, हमको तो धारा निकालनी है, हमको प्रतिरोध से भी मतलब नहीं है। लेकिन प्रतिरोध धारा कब निकलेगी, जब आपको विभवांतर पता होगा और आपको प्रतिरोध पता होगा। देखिए हमें विभवांतर पता था, हमें प्रतिरोध तो तीन दिए गए थे, हमको तो एक निकालना था, तो इस तरीके से हमने निकाल लिया। हमें प्रतिरोध पता चल गया, हमें विभवांतर पता चल गया, तो धारा निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे देखिए, आपको पता है, चूँकि आप एक चीज़ जानते हैं ओम के नियम से कि आर बराबर होता है बी अपॉन आई, ये चीज़ आपको पता है कि नहीं पता है? बिल्कुल पता है। देखिए आर हमने निकाल लिया अभी और बी हमको पहले से दिया था, आई यहाँ से पता चल जाएगा, बहुत ही आसान है। देखो हाँ, आर बराबर कितना है, बारह बटा तेरह है, ठीक है, बारह बटा तेरह। तो यहाँ से देखो आर की जगह पर लिख दो बारह बटा तेरह और बी, देखो बी कितना है अपने पास, चौबीस है, तो चौबीस बटा आई, ये हो जाएगा बारह कम बारह, बारह दूना चौबीस, आई कम आई और तेरह दूना छब्बीस हमारे पास ली आ गया, ठीक है। जो धारा आई है वो कितनी आई है, छब्बीस एम्पियर। तो लिख दो यहाँ पर आंसर आ गया कि अतः प्रवाहित धारा छब्बीस एम्पियर है। कितना आसान था, देखो कितने आसानी से हो गया, ठीक है। आपके जो है कितने नंबर मिल गए आपको, आपको चार नंबर मिल गए। कितना आसान है भैया, बहुत ही आसान है। चलिए इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है उसको भी देख लेते हैं। देखिए वैसे तो आसान नहीं होता है, बट आसान बनाना पड़ता है, ठीक है, आसान बनाना पड़ता है। अगला क्वेश्चन देखिए, तीसरा क्वेश्चन है, कह रहा है कि एक प्रिज्म से प्रकाश के अपवर्तन की क्रिया चित्र द्वारा समझाइए, आपतन कोण तथा विचलन कोण चित्र में दिखाइए। देखिए ये मैं गारंटी ले सकता हूँ कि ये वाला क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा। प्रिज्म वाला अपवर्तन कोण वगैरह ये चित्र बनाने के लिए आएगा और कहेगा आपतन कोण विचलन कोण वगैरह दिखाओ। याद कर लीजिए इसे, बिल्कुल समझ लीजिए, ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और 2024 में आएगा। अगर आप कमेंट करेंगे तो इसको एक स्पेशल वीडियो बना करके समझाया जाएगा पूरा का पूरा, ठीक है। बिल्कुल सम, याद करने की ज़रूरत नहीं है आपको, बिल्कुल समझा देंगे, बिल्कुल ऐसे ही बन हो जाएगा काम, ठीक है। कमेंट में बताइए कि करवाना है कि नहीं करवाना है आपको, आप तभी तो मुझे पता चल पाएगा कि आपको ज़रूरत है, आपको चाहिए है कि नहीं, तभी तो बताऊंगा। अगला देखिए, चौथा कह रहा है कि दो मीटर लंबे चालक में, बहुत इंपॉर्टेंट है देखिएगा, दो मीटर लंबे चालक में दस एम्पियर की धारा प्रवाहित है, ठीक है। यह दो वेबर मीटर माइनस दो के चुंबकीय क्षेत्र में रखा है। चालक में लगने वाले चुंबकीय बल का मान ज्ञात कीजिए। चुंबकीय बल हमें क्या निकालना है? बल निकालना है। चुंबकीय बल यानी फोर्स यानी एफ निकालना है हमें। यदि धारावाही चालक चुंबकीय क्षेत्र के पहला क्वेश्चन समांतर हो, दूसरा क्वेश्चन लंबवत हो और तीसरा क्वेश्चन 45 डिग्री के कोण बनाते हुए रखे जाएं। ये तीन कंडीशन है और तीन तीन कंडीशन को फॉलो करते हुए आपको तीन उत्तर निकालने हैं। पहली कंडीशन में समांतर होना चाहिए, जब समांतर होगा, ठीक है, जब चालक समांतर होगा, जब चुंबकीय क्षेत्र समांतर होगा तो बल कितना होगा, जब लंबवत होगा तो बल कितना होगा, जब 45 डिग्री का कोण बनाएगा, कोण पर रखा होगा तो कितना होगा बल, ये बताना है। देखिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन और बहुत ही आसान है। देखिए सबसे आसान क्वेश्चन है, याद रखिएगा। चौथा है ना, इसमें क्या बताया गया है कि चालक, लंबे चालक, अच्छा चालक की लंबाई पहले लिख लो, दिया है। कोई भी क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले दिया है लिखना है, ठीक है। इंग्लिश में गिवन लिख सकते हो, गिवन that. यहाँ पर हमको तार, तार की लंबाई नहीं, चालक की लंबाई, चालक की लंबाई यानी एल, चालक की लंबाई यानी एल यानी लंबाई हमको दो मीटर दी गई है, ठीक है, ये दो मीटर है। आगे हमको बताया गया है कि दस एम्पियर की धारा, धारा हमको दे दी गई है, धारा यानी आई कितनी दी गई है, दस एम्पियर, ठीक है। आगे देखिए आगे क्या दिया गया है हमें, और दो वेबर चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र यानी कि बी, चुंबकीय क्षेत्र को बी से प्रदर्शित करते हैं, याद रखिएगा चुंबकीय क्षेत्र बोला गया है तो चुंबकीय क्षेत्र बी बताया गया है कि दो वेबर मीटर, मीटर ऐसे करके कर दो और यहाँ पर माइनस दो, ठीक है, ये दिया गया है हमको। चुंबकीय क्षेत्र हमें इतने वेबर मीटर इनवर्स दिया गया है, इनवर्स दो। आगे हमको बताया गया है कि हमको क्या निकालना है, बल निकालना है। क्या निकालना है, बल, चुंबकीय बल, यार चुंबकीय बल ऐसे लिख दो, चुंबकीय बल, चुंबकीय बल, चुंबकीय बल यानी फोर्स यानी एफ निकालना है हमें। देखिए पहली कंडीशन को फॉलो करेंगे अपने अपने, देखिए पहली कंडीशन क्या है, समांतर, ठीक है, पहली कंडीशन बताया गया समांतर। अच्छा, जब कोई चीज़ समांतर होती है तो कोण कितने डिग्री का बनेगा बताइए। देखिए इससे पहले मैं आपको यहाँ पर देखिए इसका फार्मूला पहले बता देता हूँ। क्या बताया गया है, हमको क्या निकालना है, एफ निकालना है। देखो एफ बराबर होता है B I L sine theta, ये फार्मूला पहले तो देख लो, ठीक है। ये फार्मूला होता है अपना चुंबकीय बल निकालने का, यानी कि फोर्स यानी बल निकालने का फार्मूला ये होता है। बी दिया गया है, आई दिया गया है, एल भी दिया गया है, थीटा हमें नहीं पता। देखो थीटा यहाँ से मिलेगा, देखो यहाँ पर क्या बताएगा, समांतर, ठीक है। जब कोई रेखा समांतर होंगी, मान लीजिए दो रेखाएं हमारी कैसी हैं, समांतर हैं, तो कोण कितने डिग्री का बनेगा, जीरो डिग्री का बनेगा, ठीक है। इसलिए ठीक है, तो चूंकि लिख दो, चूंकि थीटा कितना है, जीरो डिग्री है, ठीक है। समांतर की कंडीशन में जो थीटा होता है वो जीरो डिग्री होता है, इतनी चीज़ याद रखिए, ठीक है। इसलिए एफ यानी कि चुंबकीय बल बराबर फार्मूला लगा दो यहाँ पर B I L sine theta, ठीक है। देखो एफ बराबर बी कितना है हमारे पास दो, आई कितना है, आई दस है और एल हमारा दो है। साइन थीटा, थीटा की जगह पर जीरो रखना है, दो दशमलव बीस और बीस दूना चालीस, साइन जीरो डिग्री का मान जीरो होगा। कहने का मतलब हमारे पास जो बल आएगा वो कितना आएगा, जीरो आएगा, बिल्कुल बल नहीं लगेगा, जीरो, क्योंकि आपको पता है जीरो से गुणा होगी जीरो आएगा। अगली कंडीशन को देखते हैं क्या है। अगली कंडीशन में बताया गया है कि लंबवत, ठीक है, लंबवत, देखो लंबवत है तो ऐसे लिख दो, चूंकि थीटा बराबर क्या है, नब्बे डिग्री है। क्यों ऐसे देखो समझो, जब लंबवत होता है, जैसे यहाँ पर है, यहाँ पर कोई चीज़ लंबवत है, लंबवत मतलब खड़ी है सीधी सीधी, तो नब्बे डिग्री का कोण बनेगा। लंबवत हो तो थीटा होता है नब्बे, कितना होगा थीटा, नब्बे होगा। अब देखो यहाँ पर फोर्स कितना निकलेगा, एफ बराबर आप लगाइए B I L sine theta, F बराबर बी हमारे पास है दो, आई हमारे ऊपर दस है और दो, साइन थीटा की जगह पर नब्बे रख दो बस। तो यहाँ पर से देखिए बीस दूना दस दूना बीस दूना चालीस, साइन नब्बे का मान कितना होता है, एक होता है। तो देखिए हमारे पास कितना आ जाएगा, चालीस, कितना आ गया चालीस। अच्छा बल किस में आता है, न्यूटन में आता है, तो न्यूटन ये हमारा जो है न्यूटन में ही आएगा, याद रखिएगा, ठीक है, न्यूटन। अगली कंडीशन को देखते हैं क्या है। अगली कंडीशन में बताया गया है, तीसरी कंडीशन है, तीसरी कंडीशन में बताया गया है कि 45 डिग्री का कोण हो, ठीक है, 45 डिग्री का कोण। यहाँ पर थीटा हमको डायरेक्ट 45 दे दिया गया है, डायरेक्ट 45 दिया गया है और यहाँ पर आप रख लीजिए यहाँ पर मान, यहाँ पर देखिए एफ बराबर बी कितना अपने पास है दो, ये आ, ये दस और ये दो, और साइन थीटा की जगह पर 45 लिख दो, ये हो जाएगा हमारे पास दो दशमलव बीस दूना चालीस, और साइन पैंतालीस कितना आएगा, साइन पैंतालीस, साइन पैंतालीस का मान होता है वन अपॉन रूट टू, इतना ही होता है ना। तो देखो एफ बराबर बीस की चालीस कम चालीस, नीचे हमारा अंडर रूट दो, ठीक है। तो अंडर रूट की संख्या नीचे नहीं होती तो इसको हटाने के लिए ऊपर हर परिमेयकरण करना पड़ेगा, तो इसको ऐसे लिख लो। तो एफ बराबर देखो चालीस की करेंगे ये हो जाएगा चालीस अंडर रूट दो, नीचे हमारा दो आएगा तो दो दूना चालीस, दो दूना ये हो जाएगा दो दूना चार, कुछ इस तरीके से। तो आ जाएगा हमारे पास बीस अंडर रूट दो न्यूटन, देख सकते हो, समझ गए। जब पैंतालीस डिग्री कोण होगा तो बल इतना लगेगा, इतने न्यूटन लगेगा। जब लंबवत होगा तब बल हमारे पास चालीस न्यूटन होगा, ठीक है, और जब समांतर होगा तो जीरो आएगा। ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, ठीक है, एक्सप्लेन मैंने अच्छे तरीके से किया है, और इसके बाद भी अगर समझ में नहीं आया तो दोबारा देख लो।
ठीक है। चलिए इसके जो अथवा वाला क्वेश्चन है उसको भी कर लेते हैं। अथवा वाला क्वेश्चन है, कह रहा है कि किसी लेंस से 20 सेंटीमीटर दूर रखी वस्तु का दो गुना बड़ा आभासी प्रतिबिंब बनता है। प्रतिबिंब कैसा बनता है? दो गुना। और वस्तु कहाँ पर रखी है? 20 सेंटीमीटर दूरी पर। लेंस से प्रतिबिंब की दूरी निकालनी है तथा लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करनी है। बहुत ज़्यादा बढ़िया क्वेश्चन। देखिए अथवा वाला क्वेश्चन है, पहले लिखो दिया है, बताया गया है कि सही से देखिए ऊपर क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, वहां पर देखिए कह रहा है कि किसी लेंस से 20 सेंटीमीटर दूरी पर रखी वस्तु, वस्तु कहाँ पर रखी है, वस्तु की स्थिति कहाँ पर है, पहले लिखो इसे, वस्तु की स्थिति। देखिए वस्तु की स्थिति यानी यू, यू कितना दिया गया है, 20 दिया गया है, 20 सेमी, ठीक है, 20 दिया गया है। चलिए आगे हमको बताया गया है कि प्रतिबिंब का दो गुना, ठीक है, कह रहा है कि वस्तु का दो गुना प्रतिबिंब, ठीक है, बनता है। चलिए वस्तु का दो गुना प्रतिबिंब बनता है। चलिए चूंकि आप जानते हैं हमको क्या निकालना है, हमें निकालना है, पहले लिख लो, चूंकि हमको निकालना है, बताया गया है कि प्रतिबिंब कितनी दूरी पर बनेगा, यानी प्रतिबिंब की दूरी निकालनी है, प्रतिबिंब की दूरी, ठीक है, प्रतिबिंब की दूरी हमको बी बतानी है और फोकस दूरी बतानी है, ठीक है। चलिए फोकस दूरी, फोकस दूरी यानी कि एफ हमको बताना है। चलिए देखिए कैसे करते हैं। सबसे पहले आप एम बराबर जानते हैं क्या होता है, एम बराबर होता है आई अपॉन ओ बराबर माइनस बी अपॉन यू. ये लेंस के लिए, लेंस है इसलिए माइनस लगाएंगे, अगर दर्पण होता तो यहाँ पर प्लस ले लेते। देखिए एम से कोई मतलब नहीं है हमें, इसको हटा दो। यहाँ पर देखो, समझो बात को यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर बात को समझना है। कह रहा है कि अभी रुक जाइए, यहाँ पर बताया गया है कि दो गुना बड़ा आभासी प्रतिबिंब, दो गुना बड़ा आभासी प्रतिबिंब, प्रतिबिंब कैसा बनता है, दो गुना बनता है, दो गुना बड़ा बनता है, ठीक है। ये प्रतिबिंब कैसा बनता है, वस्तु का दो गुना, वस्तु हमारी ओ है ना, तो वस्तु का दो गुना, ठीक है, और नीचे हमारा ओ रहेगा और ये माइनस बी अपॉन यू. समझे बात को कि नहीं समझे? बताया गया है कि प्रतिबिंब बनता है वस्तु का दो गुना, ये प्रतिबिंब है, आई प्रतिबिंब है, ओ वस्तु की लंबाई है, तो ये हमारा प्रतिबिंब है, ये वस्तु का, ये वस्तु है हमारी, इसका दो गुना, ये वस्तु का दो गुना, तो इसकी जगह पर कह सकता हूं कि दो गुना वस्तु का, दो गुना वस्तु का, ठीक है, समझ गए। चलिए इसलिए मैं आई की जगह पर दो गुना वस्तु का लिख सकता हूं, यानी कि दो गुना ओ लिख सकता हूं। ओ वस्तु की लंबाई है, आई प्रतिबिंब की लंबाई है। चलिए आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। ये ओ से ओ कट जाएगा तो हमारे पास बचेगा दो बटा एक माइनस बी, बी तो हमको पता करना है ना, देखिए बी, बी निकालना है, और यू, यू हमारे पास कितना है, बीस है, तो देखो यहाँ से गुणा करेंगे तो माइनस बी और ये बीस दूना चालीस, कह सकता हूँ कि बी बराबर हमारे पास आ जाएगा माइनस का चालीस सेमी। ये प्रतिबिंब की क्या आ गई, प्रतिबिंब की दूरी आ गई। तो लिख दो यहाँ पर अतः प्रतिबिंब की दूरी, कि अतः प्रतिबिंब की दूरी चालीस सेमी है। ठीक है, समझ गए। इस तरीके से हमको प्रतिबिंब की दूरी निकालनी थी। बाकी हमको फोकस दूरी एफ भी तो निकालना है, फोकस दूरी भी तो निकालनी है। देखिए यहाँ पर लेंस के लिए, लेंस है तो लेंस का फॉर्मूला लगाओ पहले, लेंस के सूत्र से, लेंस का सूत्र, लेंस का सूत्र होता है वन अपॉन एफ बराबर one upon B minus one upon U. ये लेंस के लिए हम लगाते हैं फार्मूला। देखिए एफ मिल जाएगा यहाँ से, तो वन अपॉन एफ बराबर वन है वन, बी, बी कितना हमारे पास आया माइनस का चालीस, तो माइनस ऊपर लिखो और ये minus one upon U, U कितना है हमारे पास, यू बीस है हमारा, ठीक है, बीस है। तो यहाँ से हो जाएगा हमारे पास बीस कम बीस और चालीस कम चालीस, और आमने सामने जब कराएंगे तो चार दूना आठ सौ, ठीक है, और वन अपॉन एफ ये हो जाएगा चालीस पचास साठ, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा चालीस बीस अस्सी, चालीस और बीस साठ, ये कट जाएगा, और दो छः कम छः, छः से नहीं कटेगा, आप ऐसा कीजिए दो से काटिए, दो तिया छः, दो तिया छः, दो चौकू आठ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, एफ की तीन से हो जाएगी गुणा, हो जाएगा तीन एफ बराबर चालीस, तो एफ बराबर आ जाएगा हमारे पास चालीस बटा तीन। या आप भाग दे करके कह सकते हैं कि भैया तीन, तीन कम तीन, एक चार, तीन तिया नौ और दस, तीन तिया नौ, इतने सेंटीमीटर लिख सकते हो। यहाँ पर ही लिख दो, जहाँ पर मर्जी आपकी छोड़ सकते हो। आपको यहाँ पर भाग देना तो भाग दे सकते हो, बाकी यहाँ पर आप छोड़ सकते हो, ठीक है। आपके पास ज़्यादा टाइम है तो यहाँ पर रख दो, बाकी यहीं पर छोड़ दो यार, ठीक है। इतना ही चालीस बटा तीन आएगा, ठीक है। इस तरीके से जो है हमने दो हज़ार बाईस का जो सेट टू बी के था, इसके फिजिक्स के हमने न्यूमेरिकल्स को बता दिया है, ठीक है। अगले वीडियो में हम 2022 का सेट थ्री बी एल करेंगे, इसके जो फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स होंगे, ठीक है, उन्हें हम करेंगे। फिजिक्स के साथ साथ जो केमिस्ट्री के रिएक्शंस वगैरह हैं, आई यू पी सी नाम, टी पी डी वगैरह, उन्हें भी बताया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लो जिससे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद।